Hello friend, welcome to my YouTube channel Exquisite Learning. आज हम पढ़ेंगे मैकियावली मैकियावली के बारे में और मैकियावली का पुनर्जागरण का शिशु क्यों कहते हैं, कहते थे। मैकियावली फर्स्ट इसका थोड़ा जीवन परिचय है। मैकियावली का जन्म इटली के फ्लोरेंस के सामान्य कुल में 1469 में हुआ। इटली का जो मैकियावली था, इटली का निवास था। इसका मैकियावली का जन्म इटली के फ्लोरेंस के सामान्य कुल में 1469 में हुआ। 25 वर्ष की आयु में उसने अपने गृह राज्य में गृह एवं विदेश कार्यालय में साधारण लिपिक के रूप में नौकरी प्रारंभ की। विलक्षण प्रतिभा के दम पर वह अपने गणराज्य के द्वितीय सचिव का उच्च पद प्राप्त कर दिया। उसने क्या किया कि पच्चीस वर्ष की आयु में क्या किया, उसने गृह और विदेश जो कार्यालय था उसमें साधारण लिपिक के रूप में नौकरी प्रारंभ की। विलक्षण प्रतिभा के दम पर उसने क्या किया, गणराज्य के द्वितीय सचिव का उच्च पद प्राप्त कर लिया। 1512 तक वह इस पद पर रहा। मैकियावली उसकी योग्यता से प्रभावित होकर उसे फ्लोरेंस राज का राज्य का राजदूत बनाकर विदेश भेजा गया। उसकी योग्यता से प्रभावित होकर उसे फ्लोरेंस जो राज्य था उसका राजदूत बनाकर विदेश भेजा गया। 1512 ईस्वी तक फ्लोरेंस के शासन पर फ्रांस का प्रभाव था, परंतु उसी वर्ष इटली पर स्पेन ने आक्रमण कर दिया। फ्लोरेंस की जनता ने गणतंत्रीय शासन समाप्त कर मेडिची वंश को शासक शासन को संभालने के लिए इनवाइट किया। पंद्रह सौ बारह तक क्या था फ्लोरेंस पर क्या था फ्रांस का प्रभाव था, परंतु उसी वर्ष क्या हुआ, इटली पर किस पर किसने स्पेन ने आक्रमण कर लिया। फ्लोरेंस की जनता ने गणतंत्रीय शासन समाप्त कर मेडिची वंश को शासन संभालने के लिए क्या क्या कर दिया, इनवाइट किया था, कर दिया। मेडिची शासकों ने गणतंत्रीय शासन के सभी अधिकारियों के साथ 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 मैकियावली को भी क्या शासकीय पद से हटा दिया। कुछ दिनों बाद शासन के विरुद्ध षड्यंत्र का आरोप लगाकर उसे बंदी गृह में डाल दिया। मेडिची शासकों के गणतंत्र शासन के क्या उस समय के जो सभी अधिकारी थे उसको क्या कर दिया, उसके उनको हटा दिया। उनके साथ भी मैकियावली को शासकीय पद से हटा दिया गया। कुछ दिनों बाद क्या किया, शासन के विरुद्ध षड्यंत्र के आरोप बनाकर उसे बंदी गृह में डाल दिया गया मैकियावली को। अपने मित्रों की सहायता से वह एक वर्ष बाद इस शर्त पर कारागार से मुक्त हो गया कि सार्वजनिक जीवन में वह कोई भाग नहीं लेगा। अपने जब उसके जो मित्र थे उनकी सहायता से क्या हो गया, एक वर्ष बाद ही मैकियावली कारागार से मुक्त हो गया। ये इस शर्त पर कि वह सार्वजनिक जीवन में कोई भाग नहीं लेगा। जीवन के शेष वर्ष मैकियावली ने सेन कैसियानो गांव नामक गांव में समाज सेवा और लेखन कार्य करते हुए व्यतीत किए। पंद्रह सौ तेईस में क्या मैकियावली की मृत्यु हो गई।
जो मैकियावली की रचना है, फ़र्स्ट हो गया discourses on the first ten books of on Livy Livy the Prince, उसकी सेकंड एक बुक है, और जो ये सबसे फ़ेमस है the Prince, the art of war and history of Florence, इसकी ये बुक बुक या रचनाएँ हैं। इसके बाद हो गया मैकियावली पुनर्जागरण का प्रतिनिधित्व, प्रतिनिधि या युग का शिशु, पुनर्जागरण या युग का शिशु क्यों कहते हैं मैकियावली को, उसके बारे में है। साधारणतः क्या होता है कि प्रत्येक दार्शनिक राजनीति के दर्शन और विचारों पर उसके देश काल और परिस्थितियों का प्रभाव पड़ता है, परंतु मैकियावली पर अपने समकालीन राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक एवं नैतिक वातावरण का साप सबसे अधिक सुस्पष्ट रूप से दिखता है या सबसे अधिक है। प्रोफेसर डेनिंग के शब्दों में यह प्रतिभा संपन्न फ्लोरेंसवासी वास्तविक अर्थों में अपने युग का शिशु था। क्या होता है कि जो दार्शनिक या राजनीतिक क्या होता है उस पर क्या होता है अपने देश काल और परिस्थिति का प्रभाव पड़ता है, परंतु जो मैकियावली था उस पर समकालीन राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक और नैतिक वातावरण का छाप सबसे अधिक सुस्पष्ट रूप से अधिक है, अधिक है या सबसे सुस्पष्ट रूप से है। मैकियावली का युग पुनर्जागरण का युग था, इसी कारण इसे पुनर्जागरण का प्रतिनिधि भी कहा जाता है। जब मैकियावली पैदा हुआ था उसका युग क्या था, पुनर्जागरण का युग था, इसी कारण मैकियावली को पुनर्जागरण का प्रतिनिधि भी कहा जाता है। मैकियावली अपने युग से जितना प्रभावित हुआ उतना ही बहुत कम लेखक अपने युग से प्रभावित होते हैं। मैकियावली ही अपने युग का ऐसा व्यक्ति, दार्शनिक और पर्यवेक्षक है जिसने समकालीन परिस्थितियों को सही और यथार्थ रूप में देखा, उसी समय सामाजिक और राजनीतिक बुराइयों का अनुभव किया, अपनी रचनाओं में उनके समाधान प्रस्तुत किए। मैकियावली मैकियावली अपने युग का क्या जितना प्रभावित हुआ उतना ही बहुत कम लेखक थे। अपने युग से प्रभावित होते बहुत कम ही लेखक प्रभावित होते। मैकियावली ही अपने युग का एक ऐसा व्यक्ति, दार्शनिक और पर्यवेक्षक था जिसने समकालीन जो परिस्थिति था उसका सही और यथार्थ रूप से देखा, परिस्थिति को सही और यथार्थ रूप से देखा। उस समय की सामाजिक और राजनीतिक बुराइयों का अनुभव भी किया मैकियावली ने अपनी राजनीति में राजनीतिक अपनी जो रचनाएँ था उसमें उसने क्या दिया, जो बुराइयों का था उसका समाधान भी दिया। मैकियावली का पर पुनर्जागरण का सबसे प्रभाव अधिक प्रभाव पड़ा। उसका अध्ययन निम्नलिखित प्रकार से किया जा सकता है। यह सबसे अपने युग का या पुनर्जागरण युग का सबसे अधिक प्रभाव पड़ा, उसका निम्नलिखित का प्रकार से अध्ययन किया जा सकता है। सबसे हो गया शक्तिशाली राजतंत्र की स्थापना। सोलहवीं शताब्दी में चर्च तथा राज्य की सीमित सत्ता का आंदोलन पूर्णतः समाप्त होकर इन दोनों ही क्षेत्रों में केंद्रीकरण प्रभाव प्रारंभ हो गया। राजतंत्र ने सामंतों की शक्ति एवं पोप की शक्ति का अंत कर दिया। इंग्लैंड में हेनरी सप्तम, फ्रांस में लुई अलेवंथ और स्पेन में फर्डिनेंड के निरंकुश राजतंत्रों की स्थापना कर शक्तिशाली और समृद्धशाली हो गई। वास्तव में यह युग सफल सबल राजतंत्र का युग था।
मैकियावेली की रचनाओं में इन आदर्श आदर्श का पर्याप्त परिणाम प्रमाण मिलता है। उसने इटली में ऐसे शासन की कल्पना की जिसमें समस्त राजनीतिक शक्ति का केंद्रीकरण हो तथा इटली की एकता स्थापित कर सफल राजतंत्र सबल राजतंत्र की स्थापना कर सके। जो ये शक्तिशाली राजतंत्र की स्थापना सोलहवीं शताब्दी में क्या क्या हुआ कि चर्च और राज्य की सीमित सत्ता का क्या होगा आंदोलन पूर्णतः समाप्त होकर इन दोनों क्षेत्रों में क्या हो गया, केंद्रीकरण प्रारंभ हो गया। राजतंत्र ने सामंतों की शक्ति एवं पोप की शक्ति का अंत कर दिया। इंग्लैंड में हेनरी सप्तम और सप्तम और इंग्लैंड में फ्रांस में लुई अलेवंथ और स्पेन में फर्डिनेंड के निरंकुश राजतंत्र की स्थापना कर शक्तिशाली और समृद्धशाली हो गए। वास्तव में यह जो युग था मैकियावेली का युग था, सबल राजतंत्र का युग था। मैकियावेली की रचनाओं में आदर्श इन मैकियावेली की रचनाओं में इस आदर्श का पर्याप्त प्रमाण मिलता है। इटली में ऐसे ही शासन की कल्पना की थी मैकियावेली में, जिसमें समस्त राजनीतिक शक्ति का केंद्रीकरण हो और इटली की एकता स्थापित कर सबल राजतंत्र की स्थापना कर सके। राष्ट्रीय एकता की भावना इटली क्या था पाँच भागों में बटा हुआ था। दक्षिण में नेपल्स, मध्य में इटली में रोम चर्च प्रदेश, मिलान की डची, वेनिस और फ्लोरेंस गणराज्य थे। ये राज्य परस्पर लड़ते रहते थे। पोप उनके संघर्ष से लाभ उठाने का प्रयत्न कर, प्रयत्न करते थे। इटली क्या था पाँच राज्यों में बटा हुआ था। दक्षिण में नेपल्स, मध्य में रोमन चर्च, मिलान की डची, वेनिस और फ्लोरेंस के गणराज्य। ये राज्य क्या करते थे आपस में लड़ते थे, लड़ते रहते, जिसके कारण क्या क्या पोप इसके संघर्ष का क्या करते थे, लाभ उठाते थे। और वे कभी फ्रांस की और कभी स्पेन को, कभी इटालियन राज्यों के आंतरिक मामलों में क्या करना कि हस्तक्षेप हस्तक्षेप करने के लिए प्रोत्साहित करते थे। इसी प्रकार इटली में फूट, गृह युद्ध और विदेशी व्यक्तियों का शासन चल रहा था। मैकियावेली एक देशभक्त था, अतः वह फ्रांस की भांति शक्तिशाली राष्ट्रीय राजा की अध्यक्षता में इन राज्यों का एकीकरण करना चाहता था। ये सारे राज्य आपस में लड़ते थे तो इसका जो फायदा पोप उठाते थे वो क्या कर कभी स्पेन और कभी फ्रांस को इटली के क्या करते आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करने के लिए प्रोत्साहित करते रहते। इस प्रकार इटली में फूट, गृह युद्ध और विदेशी व्यक्तियों का शासन चला चल रहा था। मैकियावेली क्या था, एक पैट्रियट था, तो उसने फ्रांस की भांति शक्तिशाली राष्ट्रीय राज्य की अध्यक्षता में इन राज्यों का एकीकरण करना चाहता था। उसके बाद हो गया पुनर्जागरण। मैकियावेली का जन्म पुनर्जागरण के काल में हुआ। उसकी रचनाओं में पुनर्जागरण का प्रभाव स्पष्ट रूप से दिखता है। पुनर्जागरण के काल में साहित्य, कला, दर्शन, राजनीति एवं विज्ञान के क्षेत्र में मध्य युग के आदर्शों का अंत हो रहा था और राजनीति के क्षेत्र में सामंतवाद का अंत होकर राष्ट्रीय राज्य की स्थापना हो रही थी तथा राजनीतिक क्षेत्र में धर्म और नैतिकता, चर्च और बाइबलवाद के प्रभाव को समाप्त किया जा रहा था। पोप की मध्यकालीन निरंकुश धार्मिक सत्ता तथा नैतिकता में लोगों का विश्वास उठ रहा था और उसका स्थान बुद्धि विवेक तथा तार्किकता ने ग्रहण कर लिया था। मैकियावली का जो युग था वो पुनर्जागरण का युग था। पुनर्जागरण में क्या हुआ कि जो साहित्य, कला एवं दर्शन, राजनीतिक एवं विज्ञान के क्षेत्र में क्या हुआ कि बहुत सारा, बहुत ज़्यादा प्रगति हुआ और मध्य युग के आदर्शों जो धर्म और सामंतवाद था उसका अंत हो गया था उस टाइम पे। राजनीतिक क्षेत्र में सामंतवाद का अंत होकर राष्ट्रीय राज्य की स्थापना हो रही थी तथा राजनीतिक क्षेत्र में जो धर्म और नैतिकता सर्व बाइबलवाद के प्रभाव को क्या समाप्त किया जा रहा था। पोप की मध्यकालीन निरंकुश धार्मिक सत्ता तथा नैतिकता में लोगों का विश्वास उठ गया था। उसका स्थान बुद्धि विवेक तथा तार्किकता ने ग्रहण कर लिया था। मैकियावली ने अपने चिंतन में सामंतवाद के स्थान पर राष्ट्रवाद, राजनीति को धर्म और नैतिकता से अलग करके और राज्यों के सिद्धांतों के स्थान पर शासन कला का प्रतिपादन किया। मैकियावली ने राजनीतिक समस्याओं को सुलझाने के लिए जो सुझाव दिए उसमें पुनर्जागरण की छाप स्पष्ट रूप से देखी जा सकती है। उसके बाद हो गया धर्म और नैतिकता। पोप के विलासमय जीवन एवं कुकर्मों ने लोगों के हृदय में धर्म के प्रति विश्वास एवं श्रद्धा समाप्त कर दी थी। पोप अलेक्जेंडर सिक्स्थ का उदाहरण देते हुए मैकियावली ने लिखा, उसका, उसने जीवन भर धोखा देने के अतिरिक्त और कोई कार्य नहीं किया है। उसकी स्थिति में सेवानारोल जैसे संतों ने चर्च की सुधार की मांग की। जो पोप का उस समय क्या था जीवन जो जीवन था कुकर्मों पोप के विलासमय जीवन एवं जो उनके कुकृत्य थे उन्होंने लोगों के हृदय में धर्म के प्रति विश्वास एवं समाप्त कर दी। पोप अलेक्जेंडर के उदाहरण देते हुए मैकियावली ने लिखा है कि इसने जीवन भर धोखा देने के अतिरिक्त कोई कार्य नहीं किया। उसकी स्थिति में सेवानोरोल जैसे संत थे, क्या करते थे कि चर्च के सुधार की मांग किया करते थे। उनकी, उसकी शिक्षाओं का प्रभाव पड़ा, परंतु फ्रांस के फ्लोरेंस पर आक्रमण करते ही सेवानोराल को बंदी बना दिया गया। राजाओं ने नैतिक आदर्शों को तिलांजलि दिया दी थी। साधारण नागरिक भी नैतिकता के अनुसार आचरण ही करते थे। मैकियावली पर अपने समय की परिस्थितियों का प्रभाव पड़ा। तत्कालीन परिस्थितियों के अनुसार ही उसने अपने नरेश को सलाह दी कि राज्य के अस्तित्व को बनाए रखने के लिए आचार और धर्म के सिद्धांतों की अवहेलना करने के लिए तत्पर रहना चाहिए। मैकियावली ने नरेश को छल बल से राज्य तथा अपने शासन की रक्षा करने के मैकियावली ने अपने जो राजा थे छल बल से क्या राज्य तथा अपने शासन की रक्षा करने की खुलकर सलाह दी थी। उसकी जो सेवानोरल सेवानोराल था, उससे क्या उसका शिक्षाओं का बहुत प्रभाव था। परंतु जब फ्लोरेंस ने क्या किया कि इटली पर आक्रमण कर दिया कि फ्लोरेंस पर तो सेवानोरोल को बंदी बना गया। राजनों में क्या कहते उस समय तक नैतिकता को क्या दिया, नैतिक आदर्शों को तिलांजलि दे दी थी। साधारण नागरिक भी नैतिकता के अनुसार आचरण नहीं करते थे। मैकियावेली पर अपने जो समय की परिस्थिति का प्रभाव, तत्कालीन परिस्थिति के अनुसार उसने अपने जो राजा था उसको सलाह दी कि राज्य के अस्तित्व को बनाए रखने के लिए उसे आचार तथा धर्म के सिद्धांत की अवहेलना करने के लिए तत्पर रहना चाहिए। मैकियावेली ने नरेश को छल बल से राज्य तथा अपने शासन की रक्षा करने के लिए खुलकर सलाह दी है। धर्म और नैतिक साख से उदासीन होकर यूरोप के राष्ट्रीय राज्य फ्रांस एवं अपने स्वार्थों की सिद्धि कर रहे थे। अतः मैकियावेली भी इटली को पोप के प्रभाव तथा नैतिकता के बंधन से मुक्त कर एक राज्य के रूप में देखना चाहता था। धर्म और नैतिकता से उदासीन होकर यूरोप के जो राष्ट्रीय राज्य है फ्रांस, इंग्लैंड अपने स्वार्थों की कार्य करते सिद्धि कर रहे थे, अपने स्वार्थों को पूरी कर रहे थे। अतः मैकियावेली ने इटली को पोप के प्रभाव तथा नैतिक बंधनों से मुक्त कर एक राज्य के रूप में देखना चाहता था। इस प्रकार यह कहा जा सकता है कि डनिंग का कथन पूर्णतः सत्य है कि यह प्रतिभा संपन्न फ्लोरेंस वासी वास्तव में क्या था, अपने युग का शिष्य था। तो ये हो गया मैकियावेली पुनर्जागरण का प्रतिनिधि या शिशु या युग का शिशु। ये वीडियो हो गया मैकियावेली के पुनर्जागरण का शिशु क्यों कहते हैं इसके बारे में। If you like this video please subscribe my channel, share, comment and like on this video.